तो दोस्तों, इस वीडियो के शुरू होने से पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर आप एक ट्रेडर हैं, इन्वेस्टर हैं, स्विंग करते हैं, इंट्राडे करते हैं, लॉन्ग टर्म करते हैं, बीटीएसटी करते हैं, और अगर आप इंटरेस्टेड हैं अपने एक्सपीरियंस, अपनी स्टोरी, अपनी जर्नी शेयर करने में, तो आप नीचे दिए गए गूगल फॉर्म पे अपनी डिटेल्स दीजिए। इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे A Digital Blogger के चैनल के ऊपर हम आपसे बात करेंगे, आपकी एक्सपीरियंस जानेंगे, आपके चैलेंजेस जानेंगे। चाहे आप बड़े शहर से हैं, छोटे शहर से हैं, चाहे आपको ट्रेडिंग करते हुए 20 साल हो गए या 2 साल, चाहे आप मेल हैं या फीमेल, चाहे आप जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं या सिर्फ ट्रेडिंग करते हैं, डज not matter, आप कोई भी हैं, लेकिन आपका कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस रहा है stock market में, और अगर आप उनको शेयर करना चाहते हैं तो बी आर गेस्ट, हमारे साथ बात कीजिए इस प्लेटफॉर्म पे। गूगल फॉर्म पे अपनी डिटेल्स आप जैसी ही देंगे, हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी, आपसे बात करेगी और फिर आपको एक टाइम और एक शेड्यूल बताएगी कि जब आपसे हम एक कॉल के ऊपर बात करेंगे, वीडियो कॉल के ऊपर, और आपसे कुछ देर के लिए आपसे एक्सपीरियंसेस जानना चाहेंगे। यूज़ कीजिए और अभी के लिए इस वीडियो को देखिए। तो दोस्तों, Indian stock market में एक रेगुलेटर है, दो depositories हैं, 20 से ज़्यादा exchanges हैं, 300 से ज़्यादा Stockbrokers हैं और करोड़ों इन्वेस्टर्स हैं। अब हर industry में दिक्कतें होती हैं, stock market में भी कुछ डिफेक्ट्स हैं, problems हैं, और इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे कि ऐसे नो डिफेक्ट्स, नो problems कौन सी हैं जो Indian stock market में एग्जिस्टेंट हैं और उसकी वजह से किस तरीके से वो traders को या बाकी की एंटिटीज़ को इम्पैक्ट करती हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, stock market में फाइनेंशियल मतलब पैसे की बात होती है, सिर्फ पैसा खरीदा या बेचा जाता है शेयर्स के फॉर्म में, बात यही है, इसको समझ लीजिए, गांठ बांध लीजिए। लेकिन सर्टेन लेवल पे जब ऐसी कोई गैप्स आते हैं industry में, जो भी रूल्स बने हुए हैं, उसके चक्कर में कोई ना कोई एंटिटी फ़ायदा उठाती है उस चीज़ का, और जब तक वो रूल का गैप समझ में ना आए तब तक वो फ़ायदा उठाते चले जाते हैं, और कई बार ये देर इतनी हो जाती है कि सिस्टम में से बहुत सारा पैसा निकल जाता है। इसको आप चाहे इनसाइडर ट्रेडिंग बोलें, इसको चाहे आप SEBI की दिक्कतें बोलें, टाइम को लेके, चाहे exchanges में ट्रांसपेरेंसी को लेके, ये सब कुछ बात करेंगे, लेकिन इसमें बहुत कुछ दिक्कतें होती हैं जिसकी वजह से काफ़ी बार एक इन्वेस्टर या ट्रेडर को ही दिक्कत का सामना करना पड़ता है। एक एक करके शुरुआत करते हैं। सबसे पहली बात है कि स्टॉक exchanges की कमी, इनएडिक्वेट स्टॉक exchanges मतलब क्या है?
इंडिया में 22 स्टॉक exchanges हैं, NSE, BSE, MCX, NCDEX, ICEX, बहुत सारी ऐसी exchanges हैं जो कि stock market में एग्जिस्टेंट है। लेकिन उसमें से तीन मुंबई में हैं और जो NSE, BSE और M S, MCX हैं वही प्राइमरीली ज़्यादा फॉर्मेट ऑफ ट्रेडिंग्स करते हैं। अब हर रोज़ ऑलमोस्ट नए नए IPOs आ रहे हैं, नए IPOs के थ्रू नई कंपनीज लिस्टेड हो रही हैं, नए demat accounts खुल रहे हैं, तो मार्केट बड़ा होता जा रहा है और exchanges के पास इन सबको संभालने की क्षमता की एक लिमिट हो चुकी है। और जो एग्जिस्टिंग exchanges हैं सिस्टम में, उनको भी बाय टाइम ऑप्टिमाइज़ करना चाहिए। तो सबसे बड़ी दिक्कत यहाँ पे ये दिखती है। दूसरा डिफेक्ट है कि जो exchanges मार्केट में हैं भी, उनके ऑपरेशंस में भी काफ़ी दिक्कतें आती हैं। मतलब इनके पास पहली बात तो काफ़ी exchanges के पास प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है। एक तरीके से अगर उनको ट्रेडिंग भी करवानी है अपने सर्टिफिकेशन के थ्रू कंपनीज जो मार्केट में लिस्ट होनी है उनके से भी अगर डिस्क्लोजर्स लेने हैं और उनके डिस्क्लोजर को भी चेक करना है, ये सब कुछ ऑपरेशनल लेवल पे, डे टू डे लेवल पे काफ़ी बार बड़ी बड़ी exchanges के थ्रू भी नहीं हो पाता। काफ़ी बार ऐसा होता है कि एक्सचेंज को काफ़ी समय बाद पता लगता है कि फ़लाँ पर्टिकुलर एक्सचेंज ने या फ़लाँ स्टॉक ब्रोकर ने यहाँ पे ये गैप छोड़ा था, तब तक बहुत देर हो चुकी होती है और जिस पर्टिकुलर इन्वेस्टर का उस पर्टिकुलर गैप के कारण नुकसान होना होता है वो कब का हो चुका होता है और आज की तारीख में अगर उसको सॉल्व करने बैठेंगे तो उसका कोई फ़ायदा या रेलेवेंस नहीं रह जाता। तो एक तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर का होना स्टॉक exchanges का और सही समय पे ऑप्टिमाइजेशंस करना उन इस इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहद ज़रूरी है। तीसरा मुद्दा है IPF का, इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड का। कई बार स्टॉक ब्रोकर, सब ब्रोकर बंद हो जाते हैं, जो demat account में शेयर पड़े थे वो अभी अवेलेबल नहीं है। हालांकि आपके demat account के शेयर्स डेपोजिटरी के पास होते हैं, लेकिन जब ब्रोकर बंद होने लगता है तो काफ़ी बार वो प्रोप्राइटरी ट्रेडिंग करके निकाल लेता है शेयर्स की वैल्यू और फिर बाद में एक तरीके से ट्रेडर फंस जाता है बिना फंडिंग के और बिना demat account के शेयर्स के। तो उस केस में 25 लाख रुपए तक का IPF आज की तारीख में एक रिटेल इन्वेस्टर को मिलता है, जो कि ऑनेस्टली ज़्यादा नहीं है। अच्छा खासा परसेंटेज हालांकि 25 लाख के नीचे ही होता है, लेकिन उसके बावजूद बहुत सारे इन्वेस्टर्स होते हैं जिनका ओवरऑल होल्डिंग 25 लाख के बियॉन्ड होता है और वो पर्टिकुलर इन्वेस्टर सर्टेन लेवल पे इस अमाउंट से खुश नहीं रह पाता और उसकी जो सारी उम्र की मेहनत की कमाई होती है वो एक ही पल में हट जाती है, मार्केट से निकल जाती है। और जिसने एक तरीके से बैंक्रप्सी देखी है, जिसने कंपनी बंद हुई है जिसकी, या जो पैसे लेके भागा है, वो इतने अच्छे खासे फंड्स लेके निकल जाता है। तो IPF एक ऐसी समस्या है जो सर्टेन लेवल पे बेहतर की जा सकती है। इसमें स्लैब्स हो सकते हैं, एक वैल्यू 25 लाख की फिक्स कर दी गई है, लेकिन इसमें भी स्लैबिंग के बेस पे पैसे वापस देने चाहिए। हालांकि SEBI को, exchanges को अपने रूल्स में जो लूप होल्स हैं या जो ऑडिट प्रोसेस है वो इतना स्ट्रॉन्ग करना चाहिए कि कंपनी या ब्रोकर बंद हो ही ना, लेकिन इन केस होता भी है तो 25 लाख की वैल्यू सर्टेन लेवल पे कम दिखती है। हमारे पास कितने ही कॉल्स आते हैं जिसमें करोड़ों रुपए के पैसे अटके हुए हैं, लेकिन उनका कुछ नहीं हो सकता। 25 लाख ऑनेस्टली उनकी पूरी इन्वेस्टमेंट वैल्यू का 10 परसेंट भी नहीं होता। चौथा प्रॉब्लम है स्टॉक ब्रोकर का डिफेक्ट। अब देखिए, हमने SEBI का देखा, एक्सचेंज का प्रॉब्लम देखा, सर्टेन लेवल पे स्टॉक ब्रोकर भी बहुत बार डिफेक्टिव होते हैं। अगर आप एक रेलेवेंट स्टॉक ब्रोकर के थ्रू ट्रेडिंग नहीं कर रहे हैं तो मान के चलिए कि किसी ना किसी पॉइंट इन टाइम पे या तो आपकी ट्रेडिंग ऐप में प्रॉब्लम आएगी या आपके फंडिंग्स में इशू आ सकते हैं, कस्टमर सर्विस में इशू आ सकता है। You can't tell कि कौन सी एरियाज़ में एक्चुअल में प्रॉब्लम आती है, लेकिन दिक्कतें आ सकती हैं और उस केस में स्टॉक ब्रोकर ऑनेस्टली अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से पल्ला झाड़ लेगा, पीछे हो जाएगा और आप प्रॉब्लम में फंसे रह जाएंगे। तो स्टॉक ब्रोकिंग सिस्टम में ऑनेस्टली इतना क्लियर कट एक तरीके से वेरिफिकेशन प्रोसेस नहीं है। रेगुलर लेवल पे मार्केट में आना एक अलग प्रॉब्लम है, मतलब मार्केट में आया जा सकता है एज ए ब्रोकर बन के, लेकिन एज अ बिजनेस उसको सस्टेन करना और उसके साथ साथ ऑडिटिंग करवाना, मॉनिटरिंग करवाना अलग मुद्दा है। तो SEBI को सर्टेन लेवल पे यहाँ पे भी फ्रेमवर्क्स लगाने चाहिए कि रेगुलर लेवल पे ब्रोकर्स की भी चेकिंग हो, ना ही सिर्फ फाइनेंशियल लेवल पे बट कंप्लायंस लेवल पे भी एट द सेम टाइम किस तरीके से वो काम कर रहा है। सरप्राइज चेक्स होने चाहिए एक्चुअल ऑफिसेज में, देखा ज़रूर जाना चाहिए कि उनके डे टू डे ऑपरेशंस में कोई खामी है या नहीं। पांचवा दिक्कत है वेग प्रोस्पेक्टस। अब देखिए, जो मार्केट में कंपनीज लिस्टेड हैं वो डिस्क्लोजर्स करती हैं। डिस्क्लोजर करते समय वो काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन वेगली फेंक देते हैं और जैसे कि आपको पहले वाले पॉइंट में बताया कि exchanges काफ़ी बार इन इस इंफॉर्मेशन को देखती भी नहीं है, तो जिसने प्रोवाइड किया इन्फॉर्मेशन वो भी ढंग से नहीं देख रहा और ढंग से प्रोवाइड कर रहा। एट द सेम टाइम जो एक्सचेंज देखने के लिए बैठा है इस पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन को, वो भी अपना काम सही तरीके से नहीं कर रहा। तो इस पर्टिकुलर केस में जब इन्फॉर्मेशन दी या ली जा रही है, जिस पर्टिकुलर ट्रेडर या पार्टी का एक्चुअल में इसमें रेलेवेंस है वो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट हो जाएगा, क्योंकि उसको लगता है कि सब कुछ सही चल रहा है। जब वो इन्फॉर्मेशन को अच्छे से वैल्यू तरीके से मॉनिटर किया जाएगा, ऑडिट किया जाएगा और उसमें जो खामी है वो सही समय पे बताई जाएगी उस कंपनी के खिलाफ, तो वो ट्रेडर बच जाएगा। लेकिन आज की तारीख में बहुत वेग है जब कंपनी के इंफॉर्मेशन डिस्क्लोजर्स होते हैं, स्पेशली जब बात आती है सही टाइम पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने की, उस समय पे इनसाइडर ट्रेडिंग की दिक्कतें भी आती हैं। और वही अगली दिक्कत है जो हम आपको बताना चाहेंगे। इनसाइडर ट्रेडिंग एक ऐसा प्लेग है, एक ऐसा पैरासाइट है जो इंडस्ट्री में, मार्केट में पता नहीं कितने समय से बैठा है। जैसे ऑनलाइन सिस्टम आए हैं उसके कारण इनसाइडर ट्रेडिंग में थोड़ी कमी ज़रूर आई है, लेकिन अभी भी ऐसा नहीं कह सकते कि सब कुछ ठीक हो गया है। आज की तारीख में भी इनसाइडर ट्रेडिंग बहुत प्रेवलेंट है। जितने केस पकड़े जाते हैं ऑनेस्टली पाँच या दस परसेंट ही होंगे वो केस जो पकड़े जाते हैं, वो भी विसल ब्लोअर्स का शुक्रिया होता है उसमें, मतलब विसल ब्लोअर कोई बीच का बंदा ही बता दे तब है। अभी खुद के लेवल पे हालांकि SEBI टेक्नोलॉजी में फोकस ज़रूर करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अगर हम देखें कि इनसाइडर ट्रेडिंग का प्ले ख़त्म हो गया है, ऑनेस्टली आस पास we are not even close there, हम आस पास भी नहीं हैं। तो अगर इनसाइडर ट्रेडिंग का मुद्दा सॉल्व होता है तो उस केस में जो कंपनी खुद मॉल प्रैक्टिसेस कर रही है, जो कंपनी के एम्प्लॉयज़ मॉल प्रैक्टिस कर रहे हैं, वो भी फिक्स हो सकता है। अगला प्रॉब्लम है ग्रे मार्केट का।
जब आप आईपीओ में अप्लाई करते हैं तो आपको ग्रे मार्केट प्रीमियम प्राइस दिखता है। अब कई बार ग्रे मार्केट प्रीमियम वैल्यू आसपास भी नहीं होती जो एक्चुअल वैल्यू आनी है, लेकिन इस पर कौन ध्यान दे रहा है। ग्रे मार्केट एक्चुअल में एग्जिस्ट ही नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उसमें इतनी पावर है, इतनी शक्ति है कि वो मार्केट को इन्फ्लुएंस कर सकती है, इन्वेस्टर्स को तो बहुत बुरी तरीके से इन्फ्लुएंस करती है, हालांकि गाइड भी करती है, लेकिन अगर एक तरीके से ग्रे मार्केट गलत हाथों में हो तो वो कहीं भी किसी भी कंपनी को किसी भी डायरेक्शन में लेके जा सकती है। ऑनेस्टली एक रेगुलेटेड एस्पेक्ट होना ज़रूर चाहिए जो गाइड करे, लेकिन वो SEBI के अंडर होना चाहिए। ऐसे ओपन में ग्रे मार्केट नहीं होनी चाहिए जो कि अपने आप से चल रही है, जिसका कोई रेगुलेशन नहीं है, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है और बाद में मैनिपुलेशन का कोई जिम्मेवारी भी नहीं लेता है। तो grey market is a big problem and that's problem number seven in the list for us. अगला दिक्कत है इनएफिशिएंट बैंकिंग और पोस्टल सर्विसेज। हालांकि ये stock market के बाहर हैं, लेकिन इनका बहुत बड़ा इम्पैक्ट होता है। बैंकिंग में अगर आपको फंड्स ऐड करने हैं तो कई बार ब्रोकर्स के पास इतनी एडिक्वेसी नहीं होती, इतनी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती कि हर particular type of net banking या पेमेंट इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जाए। तो वहाँ पे एक लिमिट आ जाती है, एक चैलेंज आ जाता है स्टॉक ब्रोकर के पास। दूसरी चीज़ पोस्टल सर्विसेज। पोस्टल सर्विसेज में क्या होता है, जब कंपनी आपका डिविडेंड अलाउ करती है, देन वारंट्स देती है, रिफंड्स देती है, इंटरेस्ट के पेमेंट देती है, वो आज की तारीख में भी आप एक तरीके से पोस्टल सर्विसेज के थ्रू जाते हैं जो काफ़ी बार आप तक पहुंच नहीं पाते। ये ऑनलाइन हो जाना चाहिए कम्प्लीटली, स्पेशली जो पुरानी कंपनीज बैठी हैं सिस्टम में लिस्टेड, जो कि वारंट्स दे रही हैं डिविडेंड के या रिफंड्स दे रही हैं या ब्रोकर इंटरेस्ट दे रहा है किसी भी लेवल पे, ये सब कुछ ऑनलाइन हो जाना चाहिए और इंस्टेंटली ट्रेडर के अकाउंट में आ जाना चाहिए। और आखिरी दिक्कत है दोस्तों मार्जिन फैसिलिटी की, जो कि बहुत कम हो चुकी है, 75% तक पहुंच चुकी है और सितंबर तक आपको सिर्फ 5 टाइम्स मार्जिन ही मिलेगा। इससे मार्केट में लिक्विडिटी का बहुत बड़ा इशू ऑलरेडी आ रहा है। इक्विटी सेगमेंट में अगर आप देखेंगे तो ओवरऑल टर्नओवर भी कम हुई है। BSE तो ये भी कह रहा है कि 15-15 घंटे हम आपको ट्रेडिंग करवाएंगे ताकि आप ओवरऑल ज़्यादा टाइम तक ट्रेडिंग करें और टर्नओवर बढ़ जाए, लेकिन ये कोई सोल्यूशन नहीं है। मार्जिन की फैसिलिटी ऑनेस्टली ग्लोबली आपको मिलती है, लेकिन इंडियन मार्केट में in the name of security of the investor एक तरीके से इसको बेचा जा रहा है। जैसे कि बहुत सारे रूल्स सरकार द्वारा लाए जा रहे हैं कि उनकी प्रोटेक्शन के लिए हैं, जो पार्टी इन्वॉल्व है आप ही की सुरक्षा के लिए है, लेकिन यही चीज़ यहाँ पे भी अप्लाई की जा रही है और इन्वेस्टर चाहता ही नहीं है कि उसको मार्जिन की फैसिलिटी का एक रूल नया मिले। तो ये डिफेक्ट नंबर 9 है। और दोस्तों इस लिस्ट को हम यहीं पे कंप्लीट करते हैं। आपको क्या लगता है क्या दिक्कतें हैं stock market, Indian stock market में, ज़रूर बताइए कमेंट्स में। हमें जो लगा आज की तारीख में और हमें बताने की आपको बताने की कोशिश की है राधा। अगली वीडियो में जल्दी मिलेंगे दोस्तों नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अभी के लिए इतना ही। Thank you so much, take care, bye.
दो डेपोजिटरीज हैं, पता नहीं कितने, पता नहीं बंगाली हो गया रे। आपको एक तरीके से इन्फॉर्म करना चाहेंगे कि मैं पूरी तरह से इंट्रो सही नहीं दे रहा हूँ, तो अभी नहीं शुरू करते हैं। <laughs>
ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
तो दोस्तों इंडिया में, आ, इंडिया यानी Indian stock market में दो depositories हैं, 20 से ज़्यादा एक, एक exchanges, damn it.
अच्छा।
Control, control.